हेलो दोस्तों, welcome to main point study. I hope आप सारे के सारे ठीक हो। तो बेसिकली इस वीडियो में हम करने वाले हैं class 10th की सामाजिक विज्ञान का CBSE का ऑफिशियल Sample Question Paper, जो कि हमारा हिंदी के अंदर आप देख सकते हो पूरी की पूरी पीडीएफ जो है वो हिंदी के अंदर है। CBSE जो है वो भेदभाव करता है हिंदी मीडियम वाले बच्चों के साथ, आपको पता ही है। उसने सिर्फ और सिर्फ इंग्लिश में अपलोड किया था Sample Question Paper, बट यहाँ पर हम भेदभाव नहीं करने वाले, तो इसलिए मैंने ये Question Paper जो है वो ट्रांसलेट कर दिया और आप देख सकते हो कि हिंदी के अंदर है। बट हाँ, हिंदी जो है इतनी परफेक्ट नहीं है। जैसे कि आपको एक चीज़ दिखाता हूँ, ऊपर देखो आपको ये Sample Question Paper नमूना प्रश्न पत्र ऐसे लिखा है प्रश्न पत्र, तो इसलिए ना मैं आपको बोलूँगा वीडियो स्किप मत करना, क्वेश्चन की लैंग्वेज भी समझाऊंगा और मैंने आपके लिए आंसर की भी जो है वो भी ट्रांसलेट करी है, आंसर की पीडीएफ भी ट्रांसलेट करी है, कोई टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है, मैं आपको दे दूंगा, बट पहले क्वेश्चन समझ लो, नहीं तो बाद में आपको दिक्कत आएगी। और मैं एक बात और बता दूँ, आपको एक चीज़ बताऊँगा ना, तो बहुत सारे बच्चे मेरे से बार बार पूछते हैं, मैं ना बोलता हूँ कि आप ना सिर्फ मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन कर लो, अगर आपने कुछ भी नहीं करा है, अगर आपने मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन कर लिए, मैं आपको लिख कर दे सकता हूँ कि एक भी 5 नंबर का क्वेश्चन, 3 नंबर का क्वेश्चन, 2 नंबर का क्वेश्चन आपका मिस नहीं होगा। बहुत सारे बच्चे बोलते हैं सर ऐसा कैसे, ऐसे कैसे बोल सकते हो आप। बच्चे मैंने 2010 से लेकर 2020 तक के जितने भी Question Paper थे ना, सबको इकट्ठा करा है। मेरे को ये प्रोसेस करने में मेरे को 3 महीने लगे हैं, मैं आपको बता नहीं सकता कितनी मुश्किलों से मैंने अब फिर क्या किया, Question Paper सारे इकट्ठे कर लिए। फिर मैंने ये देखा कि यूरोप में राष्ट्रवाद में से, मतलब ये जितने भी Question Paper थे यूरोप में राष्ट्रवाद वाले चैप्टर में से कौन कौन से क्वेश्चन आए हैं, सबको अलग लिखा, पीडीएफ बनाई, फिर उसकी वीडियो बनाई, उनके आंसर भी लिखे। और ऐसे ही फिर भारत में राष्ट्रवाद, ठीक है, और ऐसे ही मैंने भूगोल के जितने भी चैप्टर, ऐसे मैंने चारों के चारों बुकों के जितने भी आपके चैप्टर थे उनमें से जो जो क्वेश्चन आ रखे थे सबकी अलग वीडियो बनाई थी। और मजे की बात बता दूँ, वो सारे के सारे यही है। ये क्वेश्चन जो भी आप देख रहे हो ना, है ना, मैंने अभी इंग्लिश मीडियम वाली वीडियो बनाई थी ना, तो मैंने पीडीएफ में खोल के दिखाया था। अगर आपको यकीन नहीं हो रहा, वैसे तो हिंदी मीडियम वाले बच्चों को यकीन है मेरे पे, ठीक है, बहुत अच्छे से यकीन है, इसलिए मेरे को दिखाने की ज़रूरत नहीं है। बट अगर आपको फिर भी प्रूफ चाहिए, इससे 1 घंटे पहले ना मैंने एक वीडियो अपलोड करी थी जिसमें इंग्लिश का Sample Paper था, सब कुछ यही था, बस इंग्लिश में थी लैंग्वेज, जो CBSE ने ऑफिशियल अपलोड करा था ना इंग्लिश के अंदर, वही है। उसे खोलना, मैंने हर एक Question Paper, हर एक क्वेश्चन, ये जैसे ये वाला क्वेश्चन दिख रहा है, ये मैंने डिट्टो है ना उस पीडीएफ के अंदर दिखाया है, जो मैंने 2 महीने पहले, 3 महीने पहले, 4 महीने पहले अपलोड करी थी, वो क्वेश्चन उसके अंदर था। ये वाला भी था, ये वाला 5, 3 और 2 नंबर के सारे क्वेश्चन थे, ठीक है। हाँ, वो अनसीन पैसेज वो तो मैंने आपको बताया था, वो तो आपको पढ़ के ही करना पड़ेगा, ठीक है। तो वो सारे के सारे जो हैं वो आपको इसलिए मिल जाएंगे, इसलिए मैं आपको बोलूँगा मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन करना मत भूलना। जैसे कि आप आओगे main point study पे, ठीक है, ये मिलेगी कहाँ, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन मिलेंगे कहाँ, वो आपको बता रहा हूँ। प्लेलिस्ट वाले ऑप्शन पे आना, ये इंग्लिश मीडियम वाले बच्चों के लिए, हमारे हिंदी मीडियम वाले बच्चों के लिए है। ये चैप्टर का एक्सप्लेनेशन दे रखा है, ये उनके पी वाई क्यूज दे रखे हैं, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन, यानी वही जो मैंने बताया था सैंपल, मतलब जो Question Paper थे उनको इकट्ठा करके जो मैंने वीडियो बनाई थी वो ये है। लोकतांत्रिक राजनीति की है, भूगोल की है, अर्थशास्त्र की है, और ये चैप्टर वाइज एमसीक्यू है, ठीक है। ये भी करने हैं अगर आपको 100% मार्क्स चाहिए, और ऐसा नहीं है बच्चों के आते नहीं है, ये बात पता नहीं मैंने कितनी बार बताई है कि मैंने पिछले साल 2 Sample Question Paper जो है, 2 Sample Paper जो है गिव अवे किए थे, और जिन दोनों बच्चों के मिले ना, दोनों के 100 आउट ऑफ 100 मार्क्स आए हैं एसएसटी के अंदर, साइंस मतलब बाकी सब्जेक्ट में नहीं, एसएसटी के अंदर फुल मार्क्स आए हैं। बहुत ईजी है, बट जो बोल रहा हूँ वो करो। चलो अब डायरेक्टली टाइम वेस्ट नहीं करते, क्वेश्चन पे आ जाते हैं।
क्वेश्चन ये है कि फ्रांसीसी क्रांति जो हुई थी, फ्रांसीसी क्रांति होने के बाद जो हमारे फ्रांसीसी क्रांतिकारी थी ना, उन्होंने हमारे जो लोग थे, फ्रांस के लोग थे, उनमें एक सामूहिक पहचान बनाने के लिए क्या क्या किया था। तो सिंपल क्वेश्चन आपसे ये पूछा गया है कि जो फ्रांसीसी क्रांति है उसके बाद फ्रांस के अंदर क्या क्या बदलाव आए थे। तो पहला ये है कि जो आइडिया है यानी जो ला पात्री यानी पितृभूमि, ठीक है, और नागरिक का जो विचार है वो फैला, जो सत्ता है वो राजा से लुई सिक्सटीन से लोगों के हाथ में चली गई, ठीक है, देश के नाम पे शप-, शपथ वगैरह ली गई, ओके, और साथ ही में जो देश के अंदर जो भी हमारे वो टैक्स वगैरह थे ना, इंटरनल ड्यूटीज़ वगैरह की थी, उनको ख़त्म कर दिया। मैं आपको दिखा देता हूँ ये आंसर, ठीक है, ये पाँच नंबर का क्वेश्चन जो है वो ये रहा हमारा ट्वेंटी सेवन और ये रहा जी, ठीक है जी। तो वही मैंने आपको बता दिया, पितृभूमि, पितृभूमि हमारा और जो हमारा नागरिक है, ये दोनों के दोनों आइडिया जो है वो हमारे मशहूर हुए थे, ठीक है। उनका वो किया था, संविधान एक बनाया गया था जिसके अनुसार सबको समान नागरिकता दी गई थी। एक फ्रांस का नया झंडा आया था, तीन रंग का, आपको पता ही है, जो राजा वाला झंडा था वो हटाकर एक नया झंडा आया था। पहले एक है ना स्टेट जनरल हुआ करता था, उसका नाम चेंज कर कर नेशनल असेंबली कर दिया गया, ठीक है। शहीदों का गुणगान किया गया, देश के नाम पे शपथ ली गई, देश के नाम पे अलग अलग ट्यून वगैरह बनाई गई, ठीक है। केंद्रित प्रशासनिक प्रणाली आई, मतलब सब कुछ एक ही जगह से कंट्रोल होने लग गया, नेशनल असेंबली से कंट्रोल होने लग गया। और जो आंतरिक सीमा शुल्क है ना, यानी फ्रांस के अंदर एक जगह से दूसरी जगह जाने के लिए जो टैक्स देना पड़ता था ना, वो भी खत्म हो गया, समझ रहे हो। तो ये सारी की सारी चीज़ें जो हुई है वो फ्रांसीसी क्रांति के बाद ही हुई है। ये वाला क्वेश्चन है कि आपको बताना है कि जर्मनी के निर्माण में, यानी जर्मनी का एकीकरण हुआ था ना, उसमें ऑटोमन बिस्मार्क की भूमिका बताइए। मैंने बताया था आपको कि ऑटोमन जो बिस्मार्क, ये देखो मैं एक चीज़ भी दिखा देता हूँ, ये वाली पीडीएफ खुली हुई है, ठीक है, सिर्फ ये इंग्लिश मीडियम वाली है, ठीक है। तो देखोगे तो उसके अंदर ये वाला क्वेश्चन भी जो अभी मैंने कराया था फ्रांसीसी क्रांति वाला, ये रहा क्वेश्चन, और ऑटोमन बिस्मार्क वाला ये रहा। बाकी टैब मैंने क्लोज कर दिए थे, ये खुला हुआ है इसलिए देखो, ठीक है। तो ऑटोमन बिस्मार्क कौन था? ऑटोमन बिस्मार्क बिस्मार्क ने जर्मनी को एकीकृत करवाने के लिए सात साल में तीन वॉर लड़ी थी, तीन लड़ाइयाँ लड़ी थी, ठीक है, ऑस्ट्रिया, डेनमार्क और फ्रांस के साथ। और एंड में जाके जो हमारा ऑटोमन बिस्मार्क है उसने जीत दिलाई और जर्मनी जो है वो हमारा एकीकृत हो गया, ठीक है, उसका एकीकरण हो गया और जर्मनी का नया किंग बनाया गया काइजर विलियम को। यस और नो। नीचे है कि विनिर्माण जो है वो हमारे देश की आर्थिक और हमारे सामाजिक विकास की रीढ़ की हड्डी माना जाता है। क्यों ऐसा क्यों है? तो पहली बात आपको इसमें बताना है कि विनिर्माण उद्योग हमारे लिए क्यों इंपॉर्टेंट है। लोगों को रोजगार देते हैं, कृषि को विकास करते हैं, ठीक है। विनिर्माण उद्योग के सामान जो है दूसरे देशों में बेचे जाते हैं, तो इससे क्या आता है? इससे आता है जी हमारा जो दूसरे देशों की मुद्रा आती है, विदेशी मुद्रा आती है, ठीक है। इससे लोगों को रोजगार वगैरह मिलता है। जो हमारे गांव वाले क्षेत्र है उनका क्या होता है, विकास होता है। ये सारे के सारे पॉइंट है। नेक्स्ट है सूचना प्रौद्योगिकी और इलेक्ट्रॉनिक उद्योग जो है वो बहुआयामी पहलू की जांच करें। मतलब आपको सूचना उद्योग, सूचना यानी आईटी इंडस्ट्री, आईटी इंडस्ट्री के बारे में बताना है और इलेक्ट्रॉनिक उद्योग के बारे में बताना है, ठीक है।
वैसे तो मैंने बताया, जैसे मैं पीडीएफ वगैरह दे दूंगा, बट एक चीज़ सुन लो आप, इलेक्ट्रॉनिक उद्योग आपसे पूछा जाएगा कि इंडिया का इलेक्ट्रॉनिक कैपिटल किसे कहा जाता है, तो वो कहा जाता है बैंगलोर को। इलेक्ट्रॉनिक इंडस्ट्री में अलग अलग चीज़ें वगैरह आती है, चाहे वो टीवी हो, फ्रिज हो, जो भी चीज़ें इलेक्ट्रॉनिक से बनती है वो इलेक्ट्रॉनिक उद्योग में आती है। आईटी सेक्टर में कंप्यूटर और सॉफ्टवेयर वगैरह आते हैं। और इसी से रिलेटेड आपका नीचे मैप भी पूछा गया है कि जो हमारे सॉफ्टवेयर टेक्नोलॉजी पार्क है वो कहाँ कहाँ पर है। और एक नीचे जो क्वेश्चन है वो सॉफ्टवेयर टेक्नोलॉजी पार्क जो नोएडा का है ना, उस पर मार्क करके आपसे पूछा हुआ है, वो यूपी के अंदर है, ठीक है। तो सूचना प्रौद्योगिकी भी बहुत इंपॉर्टेंट है। क्यों? पहली बात तो भारत के अंदर जो तीस परसेंट जो औरतें हैं ना वो आईटी, आईटी सेक्टर के अंदर तीस परसेंट औरतें काम करती हैं, तो ये कहीं ना कहीं महिलाओं का भी विकास वगैरह कर रहा है। और साथ ही में अगर मैं ये बताऊं आपको कि आईटी सेक्टर जो है वो लोगों को बहुत ज़्यादा लेवल पे रोज़गार भी दे रहा है और कहीं ना कहीं हमारे देश की आर्थिक गति में भी सबसे ज़्यादा योगदान इस समय हमारी सूचना प्रौद्योगिकी का ही है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राजनीतिक दल की भूमिका का वर्णन करें। जो राजनीतिक दल होते हैं, पॉलिटिकल पार्टी होती है, उसके क्या क्या काम होते हैं? इलेक्शन लड़ना काम होता है, ठीक है, अलग अलग क्या कहते हैं उसको, नीतियाँ बनाना काम होता है। अगर जीत जाती है तो वो पार्टी देश के लिए कानून बनाती है, अगर हार जाती है तो वो क्या करती है, वो अपोजिशन का, विपक्ष का काम करती है और जो भी सरकार गलत काम करती है उसको लोगों के सामने रखती है, ठीक है। ये सारे के सारे काम है। नेक्स्ट आते हैं, लोकतांत्रिक देशों में राजनीतिक दलों की आवश्यकता या उपयोगिता का वर्णन करें। वही क्वेश्चन है घुमा फिरा के कि लोकतांत्रिक देश के अंदर पॉलिटिकल पार्टी क्यों होनी चाहिए। पॉलिटिकल पार्टी जो है वो लोकतांत्रिक देश के अंदर इसलिए होनी चाहिए ताकि लोगों का जो है अच्छे से प्रतिनिधित्व हो सके और ढंग से इलेक्शन हो सके और लोगों को अलग अलग चॉइस मिल सके, है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ग्रामीण अ, समाज, यानी इसको ना एस सेल्फ हेल्प ग्रुप, याद आ रहा है, सेल्फ हेल्प ग्रुप इंग्लिश में आपने पढ़ा होगा, इसको स्वयं सहायता समूह कहते हैं। ये देखो लिखा भी है स्वयं सहायता समूह, जिसको स्वयं यानी आ, क्या कहते हैं उसको, सेल्फ हेल्प ग्रुप कहते हैं। याद है ना, आपने पढ़ा होगा पार्ट तीन में जो मैंने आपको बताया था मुद्रा और साख वाला चैप्टर। चैप्टर की भी वीडियो बना रखी है, चैप्टर के most important most important question तो भैया करने ही करने हैं, ठीक है। तो क्या था अपना कि सेल्फ हेल्प ग्रुप जो था वो बनाया गया था, ये जो है ना वो गांव में बनाए जाते हैं जहाँ पर बैंक नहीं होते। इसमें क्या होता है कि बहुत सारे जो गरीब गरीब लोग हैं वो इकट्ठा होते हैं और हर महीने अपनी क्षमता अनुसार कुछ पैसे जो है जमा कराते हैं, कोई पच्चीस करवाता है, कोई पचास करवाता है, कोई सौ करवाता है। और अगर वो जो जिन मेंबर ने पैसे जमा कराए उनमें से एक को अगर पैसे की ज़रूरत पड़ जाए तो वो कहीं ना कहीं उससे लोन लेते ले लेता है और उसको बहुत कम इंटरेस्ट रेट पे, कम ब्याज दर पे बहुत जो स्वयं सहायता समूह है वो उसको लोन दे देता है और कोई भी जो कोलेटरल है, कोलेटरल यानी कोई भी चीज़ गिरवी वगैरह नहीं रखता। तो ये फ़ायदा होता है हमारे स्वयं सहायता समूह का। और सबसे बड़ा फ़ायदा स्वयं सहायता समूह का ये होता है कि अगर ये पैसे इकट्ठा करने में लगातार पैसे इकट्ठा करता रहता है तो बैंक भी इनको बिना गिरवी, कोई भी चीज़ गिरवी रखे लोन दे देता है, किसके? स्वयं सहायता समूह के नाम पे। तो ये बात है। नेक्स्ट है कि भारतीय अर्थव्यवस्था में भारतीय रिजर्व बैंक का महत्व बताइए। भारतीय रिजर्व बैंक यानी जो रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया है, क्या क्या काम करता है? करेंसी छापता है, सबसे पहला काम। दूसरा, ये बैंकों पर नज़र रखता है। तीसरा, ये ये देखता है कि जो भी हमारे बैंक वगैरह हैं वो अपने पास जो मिनिमम बैलेंस है ना, कैश बैलेंस रखना पड़ता है, पंद्रह परसेंट कैश, तीन से लेकर पंद्रह परसेंट तक का कैश अपने पास रखना पड़ता है, तो बैंक रख रही है या नहीं रख रही है ये देखती है। और एंड में बेसिकली बैंक ये देखता है, रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ये देखता है कि जो छोटे बैंक है वो गरीब लोगों को भी लोन दे रहे हैं ना, ऐसा तो नहीं है पैसे कमाने के लिए सिर्फ अमीर अमीर लोगों को लोन दे रही हो, तो ये भी देखते हैं, ठीक है। चलो ये अभी तीन नंबर वाले क्वेश्चन पे आऊँगा, बट ये पैराग्राफ वाले क्वेश्चन है, ठीक है। इसमें थोड़ी सी हिंदी ऊपर नीचे लिख रखी है, बट इसको पढ़ोगे तो आपको समझ आ जाएगा। एक बार इसका स्क्रीनशॉट ले लो, ये खुद ट्राई करना। बेसिकली ये वाला जो देखो, पता है मैं ये क्यों नहीं करवा रहा, सबसे बड़ा रीज़न इसको, क्योंकि आंसर तो आपको मिल ही जाएंगे। इसको ना करवाने का रीज़न ये है कि अगर मैं आपको समझा दूंगा ना तो आप खुद प्रैक्टिस नहीं कर पाओगे, तो इसलिए एक तो ये वाले क्वेश्चन का स्क्रीनशॉट ले लेना, ये इसके क्वेश्चन है कुछ, ले लो स्क्रीनशॉट। उसके बाद ये वाला है और इसके नीचे क्वेश्चन आपको दिख भी रहे होंगे, ठीक है, इसका ले लो स्क्रीनशॉट जल्दी से, और इसका ले लो स्क्रीनशॉट जल्दी से, ठीक है। ये तो सत्ता की साझेदारी वाला है तो ईजी होगा, सारे ईजी हैं, चार चार नंबर के हैं, बट करने हैं आपको, ठीक है। खुद प्रैक्टिस करना, अभी प्रैक्टिस करनी है, बिल्कुल अभी, ठीक है। जैसी वीडियो खत्म हो जाए वैसे प्रैक्टिस करनी है। अब मैप के क्वेश्चन भी देख लेते हैं, फिर ऊपर जाएंगे। तो 1920 के अंदर जो कांग्रेस का अधिवेशन हुआ था वो कहाँ पर हुआ था? तो कांग्रेस का अधिवेशन सर बात ऐसी है, 1920 के अंदर तो कांग्रेस के दो अधिवेशन हुए थे सर, जो आपने, अच्छा मैप की भी वीडियो डाल रखी है, लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। सर आपने तो बताया था कि 1920 में दो अधिवेशन हुए थे, एक तो सितंबर में हुआ था और एक सर दिसंबर में हुआ था। 1920 में सितंबर वाला नागपुर में हुआ था, दिसंबर वाला कोलकाता में हुआ था। तो सर इसमें क्या बताना है? अरे कुछ नहीं करना, देखो ए है ना, पहले मैप देखो कहाँ पर मार्क कर रखा है, ये आपके पता ही है कि ये है वेस्ट बंगाल यानी कोलकाता। तो बेसिकली यहाँ पर इस वाले सेशन की बात हो रही है जो दिसंबर में हुआ था, ठीक है। दूसरा, गांधी जी ने किस जगह पर अपना नमक कानून जो था वो तोड़ा था? आपको पता है गांधी जी ने साबरमती से लेकर दांडी तक एक यात्रा निकाली थी और दांडी में उन्होंने नमक बनाया था। तो यहाँ पर जो बी लिखा हुआ है यहाँ पर आएगा दांडी, ठीक है जी। चलो नेक्स्ट अब जियोग्राफी के मैप देख लेते हैं। मैप क्या है कि हीराकुद बांध कहाँ है? बड़ा सिंपल है जी, बड़ा सिंपल है, उड़ीसा में। तारापुर परमाणु ऊर्जा संयंत्र का है, मैंने क्या बताया था तारापुर कैसे याद रखोगे आप? तारापुर यानी स्टार, तारा यानी स्टार। स्टार इंडिया में कहाँ पर रहते हैं? बॉलीवुड स्टार कहाँ पर रहते हैं? महाराष्ट्र में। तो ये तारापुर वाला अपना महाराष्ट्र में पड़ता है। नोएडा सॉफ्टवेयर टेक्नोलॉजी पार्क, अब मैं देखो पहले लिखा है नोएडा, नोएडा कहाँ पड़ता है? यूपी में, तो ये अपना यूपी के अंदर है। कोच्चि बंदरगाह, कोच्चि का मैंने क्या बताया था? के से कोच्चि, के से केरला, ठीक है, <coughs> ठीक है, के से कोच्चि, के से केरला, तो ये हमारा पड़ता है केरला के अंदर। अच्छा केरला कहाँ पर है? ये रहा जी केरला, ठीक है। ये ऊपर की तरफ हमारा यूपी यहाँ पर, यहाँ तो पूरा यूपी, बट यहाँ पर हमारा नोएडा पड़ता है, ठीक है। और क्या था हमारा तारापुर, ये रहा तारापुर यहाँ पर, ठीक है। ये चलो मैप हो गए। अब आ जाते हैं जी हमारे दूसरे वाले क्वेश्चन पे, यानी जो तीन तीन मार्क्स के क्वेश्चन है वो हम देख लेते हैं। जो तृतीयक क्षेत्र है वो अन्य क्षेत्रों से कैसे अलग है, तो आपको पता है तीन क्षेत्र होते हैं, प्राथमिक, द्वितीयक और तृतीयक। तो प्राथमिक और द्वितीयक में क्या होता है, चीज़ों को बनाया जाता है, है ना, बट तृतीयक क्षेत्रों में सिर्फ सेवाएं प्रदान की जाती है, ठीक है। तृतीयक क्षेत्र क्या होता है, कहीं ना कहीं प्राथमिक और द्वितीयक क्षेत्र को सेवाएं प्रदान करता है और उनको आगे बढ़ाता है, ठीक है। जैसे कि मान लो कृषि करना किस में आता है, प्राथमिक में आता है। अब किसान कितनी जल्दी फैक्ट्री में अपना सामान लेकर जाएगा, कैसे लेकर जाएगा, ट्रांसपोर्ट की मदद से लेकर जाएगा, गाड़ी की मदद से लेकर जाएगा। गाड़ी क्या है, तृतीयक क्षेत्र में आती है, क्यों, क्योंकि वो एक सेवा प्रदान कर रहा है, ठीक है। ट्रांसपोर्ट वगैरह किस में आता है, तृतीयक क्षेत्र में आता है, ठीक है। और जो तृतीयक क्षेत्र है इस समय हमारे भारत की अर्थव्यवस्था में बहुत ज़्यादा कंट्रीब्यूट कर रहा है देन प्राथमिक और द्वितीयक क्रिया, तो ये आप लिख सकते हो, ठीक है जी। बाकी आंसर तो पता ही है, मैं पीडीएफ दे ही दूंगा, कहाँ दूंगा वो भी बताऊंगा, बट रुक जाओ अभी नेक्स्ट क्वेश्चन पे। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पे आने से पहले आपको बता दूं मैं, आपको पता ही है कि हमारा एक दूसरा भी चैनल है मेन पॉइंट टेक करके, ठीक है। और इस चैनल के बारे में वैसे मेरे को बताने की ज़रूरत नहीं है, आपको पता ही है। बेसिकली मैं इस पर यह बताता हूँ एक स्टूडेंट अर्न कैसे कर सकता है, पैसे कैसे कमा सकता है यूट्यूब पे वीडियो अपलोड करके, वेबसाइट बना के, दूसरे की वीडियो यूट्यूब पर कॉपी करके कैसे अर्न कर सकते हैं, वो सारी की सारी चीज़ें मैं बताता हूँ। देखो फ़ोन से एनिमेशन वीडियो, लैपटॉप से एनिमेशन वीडियो, ठीक है। और ये वेबसाइट से कितनी अर्निंग होती है, ये वेबसाइट कैसे क्रिएट कर सकते हो, दूसरे की वीडियो यूट्यूब पर कॉपी करके कैसे अर्न कर सकते हो, मेरी पहली अर्निंग, ये सारी की सारी चीज़ें मैंने जो है मेन पॉइंट टेक पे बता रखी है। बहुत सारे बच्चों ने, तीन चार के तो मेरे को स्क्रीनशॉट मिले हैं, उन्होंने सौ डॉलर अर्न किए हैं, ठीक है। उनको बहुत बहुत बधाई। और आप भी कर सकते हो, बहुत सिंपल है, इतना कोई टफ नहीं है। एनिमेशन वीडियो आप देखोगे ना फ़ोन से, आपको लगेगा यार ये तो कोई भी बना सकता है, ठीक है। तो बहुत सारे लोग, बच्चों को पसंद आई है, देख ही रहे हो आप, टू हंड्रेड के व्यूज़ हैं इस पर, ठीक है। और इस पर जो है वो ढाई लाख से ज़्यादा व्यूज़ हैं। तो बेसिकली ये चैनल जो है वो बहुत इंपॉर्टेंट है और इसके सब्सक्राइबर तेज़ी से बढ़ रहे हैं। मेरे को लग रहा था main point study जो है उस पर पहले दो लाख होंगे और फिर मेन पॉइंट टेक पर बाद में बीस हज़ार होंगे, बट पहले इस पर बीस हज़ार हो गए, ठीक है। और बाकी जो हमारा मेन पॉइंट गेमिंग और भरत कुमार खोरवाला, ये मेरा ब्लॉगिंग चैनल है, ठीक है, देख लेना, मन करे अच्छा लगे तो। यहाँ पर मैं ब्लॉग वगैरह अपलोड करता हूँ, अभी बहुत टाइम हो गया जैसे एक महीने में, बट मैं करूँगा जल्दी, इस पर भी करूँगा, ठीक है। तो आप इस चैनल को अगर अच्छा लगे देख लेना, सही लगे तो कर लेना सब्सक्राइब, वरना कोई दिक्कत नहीं है यार, ठीक है। बाकी ये मेन पॉइंट गेमिंग का चैनल है, इस पर गेमिंग वगैरह, ठीक है, अपलोड करने का सोच रहा हूँ, करा भी है, देख सकते हो आप। ये सारी की सारी वो वीडियो है जो मैंने अपने स्टूडेंट के साथ खेल कर अपलोड करी थी, ठीक है जी। तो ज़्यादा वीडियो है नहीं है, सात आठ वीडियो हो गई, देख लेना अगर आपका मन करे तो। बाकी करेंगे, एग्जाम एक बार ख़त्म हो गए तो देखो छः महीने हो गए, क्योंकि बच्चों के एग्जाम है, एग्जाम ज़्यादा इंपॉर्टेंट प्रायोरिटी है। और बाकी ये main point study, I hope आपको इसने आपको आपने इसको सब्सक्राइब कर दिया हो। और बाकी आपको पता है ना हमारी वेबसाइट भी है W W W dot main point study dot in, ठीक है, ये रही हमारी वेबसाइट। और वेबसाइट पे जो भी मैंने बताया ना चैप्टर के नोट्स वगैरह, ठीक है, चैप्टर के एमसीक्यू वगैरह, ये सारे आपको मिल जाएंगे। मैं एक नोट्स खोल के दिखा देता हूँ आपको, ठीक है। जैसे चलो मैं यूरोप में राष्ट्रवाद के खोल के दिखा देता हूँ। ये ये इस पर क्लिक किया, ये हमारे ओपन हो रहे हैं। ये यूरोप में राष्ट्रवाद के नोट्स जो हैं वो ओपन हो गए, ठीक है। ये नीचे कर देता हूँ जिससे बिलीव हो जाए आपको। ये नोट्स ओपन हो गए। आप थोड़ा बैक करते हैं और ये एमसीक्यू पे क्लिक करा, ये एमसीक्यू आ गए आपके सामने नीचे की तरफ। तो सब आपके लिए कर रखा है। देखो main point study पे बच्चे सब फ्री है, ठीक है, बट आपसे एक फ़ीस है आपकी, ठीक है, फ्री तो है बट एक फ़ीस है आपकी। पहली फ़ीस तो है ये आपकी कि वीडियो को लाइक कर लेना, ठीक है, और चैनल को सब्सक्राइब कर देना। मेरे लिए सबसे बड़ी आपकी फ़ीस यही है, ठीक है जी। पहली फ़ीस ये हो गई। दूसरी फ़ीस ये है कि आप अच्छे मार्क्स लेकर आना, ठीक है। जब आप अच्छे मार्क्स लेकर आओगे ना, मेरा सीना वैसे ही चौड़ा हो जाएगा कि बातचीत अच्छी जा रही है, महंगी बातचीत हो रही है, ठीक है। बाकी अगर आप सपोर्ट करना चाहो तो कॉन्ट्रीब्यूटर्स के बटन पर आकर सपोर्ट कर सकते हो, ठीक है। देखो अभी तो मेरे लिए मैनेज करना थोड़ा ठीक है, इतनी मुश्किल नहीं आ रही, बट एक टाइम पे शायद मेरे लिए मुश्किल आए क्योंकि ये नोट्स एकदम मैं फ्री दे रहा हूँ, वेबसाइट की कॉस्ट मैनेज करने में डिफिकल्टी हो रही है। मैं भी चाहता इस पर प्राइस टैग लगा के दूसरों की तरह बेच सकता था, बट मेरे को पता है कि बहुत सारे ऐसे बच्चे हैं कि वो नहीं परचेज़ कर पाएंगे, ठीक है, और उनकी हेल्प नहीं हो पाएगी अगर मैंने इस पर प्राइस टैग लगा दिया, ठीक है। तो मैंने सोचा यार जो हुआ देखा जाएगा, बच्चों की हेल्प करना ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। बट आप अगर सपोर्ट करोगे तो मैं ज़्यादा एफर्ट मार पाऊँगा, ठीक है। अब देखो अगर आप थोड़ा सा सपोर्ट करते हो ना तो मेरे को लगता है यार जब बच्चा इतना कर रहा है तो मेरे को अपनी तरफ से थाउजेंड परसेंट देना चाहिए, तो एक मोटिवेशन बनी रहती है, ठीक है। तो आप चाहो तो सपोर्ट कर सकते हो, अगर वैसे सपोर्ट नहीं भी कर सकते तो कोई दिक्कत नहीं है। जैसे आप वेबसाइट पे आओगे तो ऊपर नीचे कहीं भी क्लिक करोगे ना तो ये आपको ऐड वगैरह मिल जाएगी, ऐड है तो इस पर क्लिक करके दस बीस सेकंड रुक जाना, वो भी अल्टीमेटली सपोर्ट ही है, ठीक है। चलो जी नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं कि लोकतांत्रिक और गैर लोकतांत्रिक सरकार के बीच में अंतर सिंपल है। लोकतांत्रिक सरकार क्या, क्या, क्या होती है, जहाँ पर लोग अपने नेता को चुनते हैं, गैर लोकतांत्रिक सरकार में लोग अपने नेता को नहीं चुनते। लोकतांत्रिक सरकार में लोगों के पास अधिकार होते हैं, गैर लोकतांत्रिक सरकार में लोगों के पास अधिकार नहीं होते। लोकतांत्रिक सरकार में क्या होता है कि जो लोग हैं उनके पास अभिव्यक्ति की आज़ादी होती है, वो कुछ भी बोल सकते हैं। गैर लोकतांत्रिक सरकार में अभिव्यक्ति की आज़ादी नहीं होती। यहाँ पर इलेक्शन जो होते हैं वो फ्री और फेयर होते हैं, इलेक्शन फ्री और फेयर नहीं होते, मतलब सही से इलेक्शन नहीं होते, धोखाधड़ी होती है इलेक्शन में। और नेक्स्ट पॉइंट आप क्या लिख सकते हो, नेक्स्ट पॉइंट इसमें लिख सकते हो कि जो हमारी लोकतांत्रिक सरकार होती है ना वो वैध सरकार होती है, ठीक है, वो पारदर्शी सरकार होती है, मतलब और वो क्या कहते हैं उसको आ, हिंदी में, जस्ट अ सेकेंड मैं बता देता हूँ आपको, ठीक है। आ, हाँ, और नेक्स्ट पॉइंट ये भी लिख सकते हो कि कहीं ना कहीं अल्पसंख्यक और बहुसंख्यक, यानी अल्पसंख्यक और बहुसंख्यक में भेदभाव नहीं करते लोकतांत्रिक सरकार, बट गैर लोकतांत्रिक सरकार करती है, ठीक है। और जैसे मैंने बताया लोकतांत्रिक सरकार पारदर्शी होती है, जवाबदेह होती है और वैध सरकार होती है। मैंने जब ये देखो ये वाला जो हमारा चैप्टर है ना लोकतंत्र के परिणाम, मोस्ट इंपॉर्टेंट चैप्टर है, और इसमें से जब क्वेश्चन बनता है ना बच्चों को बहुत डिफिकल्टी आती है, तो इस चैप्टर के मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन करने ही करने। देखो मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन तो आपको सबको सारे चैप्टर के करने हैं, अगर आपको फुल मार्क्स चाहिए ना तो आपको हर चैप्टर के मोस्ट इंपॉर्टेंट करने ही करने हैं, ये समझ लो आप, सीधा सिंपल। लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा हर एक चैप्टर के मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन का। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि बहुराष्ट्रीय कंपनियां जो होती है ना वो अन्य कंपनियों से कैसे अलग होती है। बहुराष्ट्रीय कंपनियां जो होती है वो वो कंपनियां होती है जो अलग अलग देशों में होती है, बहुत सारे देशों में होती है, जैसे एप्पल।
एप्पल का फ़ोन इंडिया में बिकता है, कहाँ की कंपनी है, यूएस की है, चाइना में भी बिकता है, रशिया में भी बिकता है, है ना। अलग अलग कंट्रियों में जो है वो हमारा एप्पल का फ़ोन वगैरह बिकता है। तो एप्पल एप्पल क्या है, एक एमएनसी है, एक बहुराष्ट्रीय कंपनी है। और लोकल कंपनी कैसे हो गई, जैसे कि मान लो लेट्स एज्यूम कि आ, मेरे मेरे दोस्त की एक शॉप है, that is Jain sari Bhandar. तो वो क्या है, वो एक देश की देश की कंपनी है, भारत की कंपनी है, बट वो बहुराष्ट्रीय कंपनियाँ नहीं है। बहुराष्ट्रीय कंपनी बड़ी होती है, ठीक है, आ, आ, दूसरी कंपनियों से बहुराष्ट्रीय कंपनियाँ बहुत बड़ी होती है। बहुराष्ट्रीय कंपनियाँ जो होती है अलग अलग देशों में फैली हुई होती है, बट जो हमारी अन्य कंपनियाँ होती है वो एक ही देश के अंदर सीमित होती है। बहुराष्ट्रीय कंपनी जो है वो अलग अलग जगह से जो सस्ता माल उनको मिलता है उनको मिलाकर चीज़ों का उत्पादन करती है, ठीक है। इसका मतलब जहाँ से जो चीज़ सस्ती मिल रही हो वहाँ से बहुराष्ट्रीय कंपनी, जैसे इंडिया से मान लो उनको लेबर सस्ते मिल रहे हैं, ठीक है, मटीरियल अफ्रीका से सस्ता मिल रहा है, बहुराष्ट्रीय कंपनी परचेज कर सकती है, बट छोटी कंपनी को देश के अंदर ही सब कुछ देखना पड़ता है, ठीक है। बट एक दिक्कत यह है बहुराष्ट्रीय कंपनी में कि बहुराष्ट्रीय कंपनी जो है ना वो कहीं ना कहीं जो है वो देश की हर हर देश की जो आर्थिक स्थिति होती है ना उस पर डिपेंडेंट होती है, ठीक है। इसका क्या मतलब है, इंडिया अमेरिका के अंदर इस टाइम रिसेशन चल रहा है, एप्पल की लगी पड़ी है, मतलब हालत एप्पल की बहुत ख़राब है, है ना। वैसे तो इतनी ज़्यादा ख़राब नहीं है, बट देखो जैसे इन्फ्लेशन, महंगाई बढ़ रही है अमेरिका के अंदर, तो कहीं ना कहीं कंपनी पे इफेक्ट होगा, जो रॉ मटेरियल वो खरीद रहे हैं वो महंगे हो गए। जैसे कि मान लो अफ्रीका से कोई रॉ मटेरियल खरीद रहे हैं, अफ्रीका में मंदी आ गई, महंगाई बढ़ गई, तो अफ्रीका से जो भी रॉ मटेरियल आ रहा है वो महंगा हो जाएगा, ठीक है। तो बेसिकली चीज़ों का बहुत ज़्यादा असर पड़ता है बहुराष्ट्रीय कंपनियों पे, अलग अलग देशों का बहुत ज़्यादा असर पड़ता है, ठीक है। और मान लो जैसे कि मान लो एक बहुराष्ट्रीय कंपनी है, वो चाइना से कुछ प्रोडक्ट खरीदती है और गवर्नमेंट ने बैन लगा दिया कि आप चाइना से कुछ नहीं खरीद सकते, है ना, तो ये दिक्कत आ सकती है, जबकि देश की कंपनियों में ऐसी दिक्कतें नहीं आती और ना के बराबर आती है, ठीक है। चलो नेक्स्ट है कि भारत में रेलवे नेट, नेटवर्क के वितरण पैटर्न को प्रभावित करने वाले कारक को की जांच करें। क्या मतलब है इसका? इसका क्वेश्चन क्वेश्चन बहुत ध्यान से सुनो। क्वेश्चन ये है कि भारत के अंदर ना रेलवे का नेटवर्क जो है ना उसका वितरण जो है ना अलग अलग है। इसका मतलब और कौन कौन सी चीज़, जैसे समझाता हूँ, इंडिया के अंदर आपको पता है कि हमारा उत्तरी मैदान है, हमारा पठारी क्षेत्र है, हमारा जो रेगिस्तानी इलाका है, है ना। तो यहाँ पर आप देखोगे कि जो रेल होती है ना वो भी अलग अलग होती है। जैसे कि उत्तरी मैदान जो है ना हमारे भारत, जैसे दिल्ली वगैरह यूपी वाला एरिया, यहाँ पर रेल बहुत बहुत चलती है। मेरे घर के थोड़ा, अगर मैं जाऊँगा ना मेरे घर के तीन चार किलोमीटर दूर जो है मेरे को रेलवे स्टेशन मिलेगा, ठीक है, बिल्कुल पास से पास से जाते। तो इसका मतलब क्या है कि रेलवे स्टेशन जो है, मतलब जो रेल है, रेलगाड़ियाँ हैं हमारी, वो हमें ज़्यादा मिलती है कहाँ पर, हमारे उत्तरी मैदान में। पठार वाला क्षेत्र क्योंकि पहाड़ी क्षेत्र होता है तो इसलिए वहाँ पर कम मिलती है, क्योंकि पहाड़ के क्षेत्र पे रेल की पटरियाँ बनाना थोड़ा मुश्किल होता है। रेगिस्तानी इलाकों में भी पटरियाँ बनाना मुश्किल होता है, तो इसलिए यहाँ पर भी थोड़ी कम आ, मिलती है रेलवे। नेक्स्ट है कि हमारा जो गुजरात का और हमारे मध्य प्रदेश का जो दलदली क्षेत्र है वहाँ पर भी हमारी पटरियाँ बनाना थोड़ा मुश्किल होता है, ठीक है। अरुणाचल प्रदेश जो बिल्कुल पहाड़ों वाला क्षेत्र होता है वहाँ पर भी थोड़ी मुश्किल होती है ट्रैक वगैरह बनाने में। तो इसलिए भारत के अंदर सबसे ज़्यादा जो रेलवे है वो हमारे उत्तरी मैदान में हमें देखने के लिए मिलती है। क्यों? क्योंकि वहाँ पर पहले तो सपाट ज़मीन है इसलिए पटरियाँ बनाना ईजी होता है, और दूसरी बात है कि वहाँ पर जलवायु भी अच्छी खासी है, वहाँ पर पटरियाँ बनाने में इतनी प्रॉब्लम नहीं होती, ठीक है। बाकी आंसर तो दे ही रखा है, आप उसे रीड कर लोगे तो क्लियर हो ही जाएगा आपको, टफ नहीं है, बहुत ईजी क्वेश्चन है। नेक्स्ट है ये वाला क्वेश्चन कि प्रथम विश्व युद्ध में भारत को कौन कौन सी सामाजिक और राजनीतिक स्थिति, मतलब सिंपल क्वेश्चन मैं बताऊँ, ये क्वेश्चन सुन लो। क्वेश्चन ये है, इसको मत पढ़ो अगर आपको टफ लग रहा है ना, मेरी बात सुनो आप, ठीक है, क्योंकि ये आ, मैंने इंग्लिश में पीडीएफ बनाई थी तो मेरे को वैसे क्वेश्चन पता है। तो क्वेश्चन क्या है, क्वेश्चन ये है कि जो आपको पता है ना फर्स्ट वर्ल्ड वॉर हुआ था हमारा, प्रथम विश्व युद्ध हुआ था, तो उसके बाद भारत की सामाजिक और राजनीतिक स्थिति पर क्या प्रभाव पड़ा, बहुत ही बुरा प्रभाव पड़ा। ब्रिटिशर को पैसे चाहिए थे तो उन्होंने सीमा शुल्क लगा दिया, आयकर लगा दिया, महंगाई बढ़ गई, बहुत ज़्यादा महंगाई बढ़ गई, वो साथ में अकाल आ गया, बहुत सारे लोग मारे गए, ठीक है। ये सारी की सारी स्थिति तो थी थी और ब्रिटिशर को बहुत सारे लोग चाहिए थे क्योंकि वो लड़ाई लड़ रहे थे फर्स्ट वर्ल्ड वॉर में, और इसी की वजह से उन्होंने जबरन लोगों को आर्मी में भरता भर्ती भी करना शुरू कर दिया था, ठीक है जी। नेक्स्ट वाले पॉइंट की बात करते हैं। नेक्स्ट वाला पॉइंट, नेक्स्ट वाला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर हमारा कि सरकार किन तरीकों से ग्रामीण कृषक, मतलब ये क्षेत्र होगा, ठीक है, कृषि क्षेत्र पूरा लिखा <laughs> तो इसको क्षेत्र है, क्षेत्र है, ठीक है। थोड़ा सा देखो हिंदी में ट्रांसलेट करा यार, थोड़ा बहुत तो आप एडजस्ट करना। देखो मेरे एफर्ट को प्रेस करने की कोशिश करना, क्योंकि मैंने थोड़ा ट्रांसलेट वगैरह मैंने, क्योंकि मैंने बहुत सारी वेबसाइट ढूंढी, एक में थोड़ा सा मिला, बट मैं आपको क्वेश्चन इसलिए भी समझा रहा हूँ ताकि आपकी हेल्प हो सके। तो ऐसे गुस्सा मत होना कि सर ये तो बहुत ही गलत लिखा हुआ है। बच्चे मैं पूरी कोशिश कर रहा हूँ कि आपके लिए भी अपलोड करूँ, क्योंकि मेरे को पता है कि हिंदी मीडियम वाले बच्चों को भी दिक्कत आती है, और ऐसे मैं अगर खुद लिखने बैठता तो पता नहीं कितना टाइम लग जाता मेरे को, ठीक है। तो इसलिए मैंने इसको ट्रांसलेट करा, ठीक है। बट अगर आप गुस्सा हो जाओगे तो समझ रहे हो ना, मैं ये कहना चाह रहा हूँ कि आप सपोर्ट ज़रूर करना कि आप कहीं ये बोलो कमेंट में सर ये तो हिंदी पता नहीं कैसे लिखी हुई है, थोड़ा पढ़ने की कोशिश करोगे, लाइन फॉर्मेशन करोगे तो आ जाएगा समझ, ठीक है, ओके। बाकी तो मेरे को पता है यार बच्चे अच्छे हैं, सपोर्ट करते ही करते हैं। क्वेश्चन ये है कि सरकार किन तरीकों से ग्रामीण क्षेत्र में रोजगार बढ़ा सकती है। ग्रामीण क्षेत्रों में स्कूल वगैरह बना सकती है, ग्रामीण क्षेत्रों में रोड वगैरह बना सकती है, ये पहला तरीका है। और ग्रामीण क्षेत्रों के अंदर जो हमारी तृतीयक क्षेत्र की सुविधा है ना, वो भी प्रदान कर सकती है, जिससे ग्रामीण क्षेत्रों में रोजगार उत्पन्न हो। गाँव वाले क्षेत्रों में कैसे आप ए, वो कह सकते हैं जॉब वगैरह जनरेट कर सकते हो, ये क्वेश्चन है, ठीक है। नेक्स्ट है कि भारत में जो ऊर्जा संसाधन है, ये जो हमारे मिनरल्स होते हैं, वो जो मिनरल्स होते हैं हमारे, उनको सेव करने के लिए आप क्या कर सकते हो। पहली बात तो है कि ऐसे मिनरल्स मिनरल्स का मिनरल्स को बचाने के लिए जो हमारे संसाधन होते हैं, ऊर्जा संसाधन है, उनको बचाने के लिए क्या तरीके हैं। पहला तरीका तो ये है कि जी आप उन संसाधन का उपयोग करो जिसको जो बार बार, जिसको इंग्लिश में इंग्लिश में कहते हैं उनको रिन्यूएबल, ठीक है। आ, मैं एक बार चलो सर्च कर लूँ क्या रिन्यूएबल को हिंदी में क्या करते हैं, मेरे को है ना अभी दिमाग में वो वर्ड वर्ड नहीं आ रहा। चैप्टर नंबर वन में आपने पढ़ा था कि रिन्यूएबल एनर्जी रिसोर्स होते हैं, <coughs> आ, क्या कहते हैं उसको, विनिर्माण, और नहीं विनिर्माण नहीं, निम्नी नहीं, निम्नीकरण भी नहीं था यार, आ, ऐसा ही कुछ एक वर्ड था, ठीक है, कि जिसको हम बार बार यूज़ कर सकते हैं, ठीक है, पुनर्उपयोग कर सकते हैं जिनका, वो संसाधन जो उनका उनको उनका उपयोग करना चाहिए, जैसे कि सोलार एनर्जी, जैसे कि आपका विंड एनर्जी, इनका बार बार जिसका यूज़ कर सकता है, टाइडल एनर्जी है ना, थर्मल एनर्जी, इन सब का जिनका बार बार यूज़ कर सकते हो वो वाले एनर्जी का यूज़ करना चाहिए। और जितना हो सके हमें जो भी रिसोर्स है हमारे, जो भी संसाधन है, उनको दोबारा उपयोग करना चाहिए, उनको वेस्ट नहीं करना चाहिए, ठीक है जी। चलो ये बात आपको समझ आ गई, ये उपाय है। सौर ऊर्जा के उप, उपयोग में सुधार के कोई दो वो बताए। सौर ऊर्जा में आप क्या सुधार, सबसे पहले तो जो सोलार पैनल आते हैं वो थोड़े महंगे आते हैं तो वो सस्ते कर सकते हैं हम। दूसरा पॉइंट ये है कि हमें जो सोलार पैनल है उनको ऐसी जगह लगाना चाहिए जहाँ पर धूप ज़्यादा है। अब मान लो आपने अपने घर पे सोलार पैनल तो लगा दिया, बट आप गुस्सा हो गए इलेक्ट्रिसिटी जनरेट नहीं हो रही। क्यों इलेक्ट्रिसिटी जनरेट नहीं हो रही? क्योंकि आपने अपने घर के अंदर लगाया सोलार पैनल। अरे उसे धूप चाहिए, छत पे लगाना होता है, है ना। तो आप ये कर सकते हो कि ऐसी जगह पर हम सोलार पैनल लगाए जहाँ पर छाया ना आए, जहाँ पर धूप डायरेक्टली आए, ठीक है जी। I hope ये बात आपको पता चल गई हो। तो बेसिकली ये दोनों चीज़ें करके हम सौर ऊर्जा में थोड़ा सुधार कर सकते हैं। अब अब ये आ जाओ कि उन प्रावधानों का उल्लेख कीजिए जो भारत को एक धर्मनिरपेक्ष देश बनाता है। मतलब हमें कैसे पता चलता है भारत एक धर्मनिरपेक्ष देश है? पहला, भारत के अंदर कोई भी बंदा किसी भी धर्म को अपना सकता है, किसी भी धर्म की पूजा कर सकता है, और वो चाहे तो किसी भी धर्म को ना भी माने तो भी चलेगा, नास्तिक भी रह सकते हो आप भारत में। ये पहला पॉइंट हो गया। दूसरा पॉइंट है कि भारत में धर्म के नाम पे कोई भेदभाव नहीं होता, ठीक है। इसका क्या मतलब है? भारत के संविधान में धर्म के नाम पे कोई भेदभाव नहीं होता। इसका क्या मतलब है? भारत की कोई भी पोस्ट है ना, कोई भी पोस्ट है, चाहे वो पीएम हो, चाहे सीएम हो, चाहे वो प्रेसिडेंट हो, वाइस प्रेसिडेंट, कोई भी पोस्ट, उस पर कोई भी रिलीजन का बंदा बैठ सकता है। हिंदू भी, मुस्लिम भी, सिख भी, ईसाई भी, क्रिश्चियन भी, पारसी भी, यहूदी, जो मर्जी बैठ सकता है, यहूदी सारे के सारे बैठ सकते हैं बेसिकली, चाहे वो माइक्रो माइनॉरिटी भी हो ना, वो भी बैठ सकते हैं, ठीक है। जैसे कि आपको पता ही है कि भारत में हमारे जो माइनॉरिटी के, माइनॉरिटी यानी अल्पसंख्यक के हमारे प्रधानमंत्री रहे हैं, यानी मनमोहन सिंह जी, हमारे अल्पसंख्यक के प्रेसिडेंट रहे हैं, राष्ट्रपति रहे हैं, कौन? अपने एपीजे अब्दुल कलाम जी, और अपने सैम मानेकशॉ। <laughs> अगर आपको नहीं पता सैम मानेकशॉ कौन है और आपको लग रहा है यार ये नाम तो पहली बार सुना है, तो सर्च करो। हर पाकिस्तानी को ये पता होता है कि सैम मानेकशॉ कौन है, तो आपको भी पता होना चाहिए, ठीक है। Basically Sam Manekshaw, field marshal Sam Manekshaw, really sorry, field marshal है उनका पूरा नाम, फील्ड मार्शल बोलना चाहिए मेरे को, फील्ड मार्शल सैम मानेकशॉ, ठीक है। जहाँ तक मेरे को पता है वो फाइव स्टार जनरल थे एंड बहुत कंट्रीब्यूट करा है। <laughs> और वो ऐसे पर्सन थे जिन्होंने पाकिस्तान की आर्मी के 93,000, गिनती सुन लो, 93,000 जो <laughs> सोल्जर थे उनसे सरेंडर करवाया था, समझ रहे हो, हथियार डलवाए थे।
तो सैम मानेकशॉ कौन है? पारसी है, ठीक है। अगर धर्म के नाम पे भेदभाव होता तो क्या हमारे सैम मानेकशॉ आ पाते? क्या हमारे मनमोहन सिंह जी आ पाते? क्या हमारे एपीजे अब्दुल कलाम जी आ पाते? नहीं आ पाते। बट वो है, इसका मतलब जो कॉन्स्टिट्यूशन में हमारे देश में भेदभाव नहीं है, ठीक है जी, ओके। और जैसे, और ऐसा नहीं है अब आप बोलोगे सर जैन का तो बताया नहीं आपने, बुद्धिस्ट का नहीं, अरे बताने की क्या ज़रूरत है यार, अब समझ लो ना, बहुत सारे हैं। अब ऐसे मैं बोलूँ जैसे, चलो अब मैं नाम ले दूँ, अब मैं नाम किसका लूँ, जैन में तो बहुत सारे हैं, ठीक है, बहुत ही ज़्यादा हैं, ठीक है, बहुत ही, सबसे ज़्यादा मैं आपको बता दूँ इंडिया में सबसे ज़्यादा जो आप कह सकते हो कि प्रॉस्परस जो कम्युनिटी है ना वो जैन ही मानी जाती है। अंधा पैसा होता है होता है इनके पास, ठीक है। मेरा दोस्त भी जैन है, ठीक है, तारीफ हो गई उसकी थोड़ी सी, चलो समझ आ गया ना बेसिकली। तो क्या है कि धर्म के नाम पे बेसिकली भेदभाव नहीं होता। दूसरी बात है कि भारत के अंदर जो है कोई भी किसी भी पोस्ट पे बैठ सकता है, कोई भी धर्म को अपना सकता है, और अगर कोई धर्म के नाम पे भेदभाव करता है तो उसके लिए कानून वगैरह बनाए गए हैं। इन सारी की सारी चीज़ों से पता चल, और ये ना ये जो है धर्मनिरपेक्षता, ये हमारे संविधान का अभिन्न अंग है। तो इन सारी चीज़ों से पता चलता है कि भारत एक धर्मनिरपेक्ष देश है। यस और नो? ओके जी, चलो नेक्स्ट ये वाला क्वेश्चन है कि 1929 में जो अमेरिका उसके अंदर महामंदी आई थी, क्यों आई थी, मेन कारण बताओ। तो मैं आपको बताता हूँ। देखो अमेरिका के अंदर क्या था कि बहुत सस्ते दरों पे लोन मिल जाता था, तो इतना लोन मिलने लग गया कि किसानों ने क्या करा, बहुत खेती करने शुरू कर दी। इतनी खेती करी उन्होंने, इतनी खेती करी कि बहुत ज़्यादा प्रोडक्शन हो गया। प्रोडक्शन हो गया तो उनकी जो सौ रुपये की फसल थी ना, लोग कह रहे थे नहीं जी हम अस्सी में ही खरीदे देंगे, ठीक है, क्योंकि बहुत सारे लोग बेचने के लिए आ गए, बहुत सारे फार्मर की बहुत सारी फसल हो गई, तो जो सौ रुपये की फसल थी लोग अस्सी में खरीदने लग गए। इससे क्या हुआ, बहुत सारी जो फसलें थी वो कम दामों पर बिकने लगी, तो ये एक महामंदी आ गई, ठीक है जी, ये एक पहली प्रॉब्लम थी। दूसरी प्रॉब्लम ये थी कि है ना, यूएस ने बहुत सारे लोगों को लोन वगैरह दे रखा था, ठीक है, और जब एकदम से यूएस ने लोन वगैरह मांगा, अमेरिका ने लोन वगैरह वापस मांगा, तो लोग जो है वो लोन दे नहीं पाए, जिसकी वजह से जितने भी बैंक थे अमेरिका के अंदर वो क्रैश करने लग गए, ठीक, उनकी हालत ख़राब होने लग गई। बाकी आप नोट्स में पढ़ोगे वो क्लियर हो ही जाएगा आपको, ठीक है, क्लियर हो गया ना। अब आ जाते हैं जी अपने एमसीक्यू पे, ठीक है। वैश्वीकरण के बारे में इनमें से कौन सा कथन सही है? क्या वैश्वीकरण का मतलब ये होता है कि सरकार जो है बाधाओं को हटा ले? बिल्कुल सही बात है जी, है ना। हमने पढ़ा था ना, एक लिबरलाइजेशन पढ़ा था, हिंदी में क्या बोलते हैं उसको, लिबरलाइजेशन को याद है मेरे को, क्या बोलते हैं इसको, उदारीकरण। चलो जी, थैंक गॉड मेरे को याद आ गया, नहीं तो बच्चे बोलते सर इंग्लिश में ही करा रहे हो आप तो, है ना। उदारीकरण, उदारीकरण होता है, उदारीकरण में ये होता है कि सरकार जो होती है वो दूसरी कंट्री की कंपनियां जो है वो हमारे देश के अंदर आ सके, दूसरे देश की जो बहुराष्ट्रीय कंपनियां हैं वो हमारे देश के अंदर आ सके, उसके लिए क्या है थोड़ी कानून वगैरह को ईजी किया जाता है, इतनी रिस्ट्रिक्शन वगैरह को हटाया जाता है, ठीक है। तो ये किया जाता है बिल्कुल वैश्वीकरण में। दूसरा है कि द्वितीय ये है कि विदेशी कंपनियों को कारखाने लगाने की अनुमति दी जाती है, बिल्कुल दी जाती है वैश्वीकरण में। तीसरा है सभी कंपनी को अपना निवेश बढ़ाने में सक्षम बनाया है, ऐसा नहीं है। क्या वैश्वीकरण से फ़ायदा ही हुआ है, किसी कंपनी को नुकसान नहीं हुआ? नहीं, नुकसान हुआ है, तो ये नहीं है। इसमें लिखा सिर्फ फ़ायदा हुआ है, विदेशी निवेश बढ़ा, ऐसा नहीं है, नुकसान भी हुआ है।
तो ये नहीं है। तो और वैसे तो इसका आंसर अब पता चल ही गया होगा वन और टू, ठीक है, बट क्योंकि बाकी ऑप्शन में नहीं है। विदेश पर फिर भी पढ़ देता हूँ मैं लास्ट। विदेशी निवेश और विदेशी व्यापार कम हुआ है, नहीं बढ़ा है, वैश्वीकरण से बढ़ा है, तो इसका आंसर है ए, फर्स्ट एंड सेकंड, ठीक है। एक्चुअल में ना आप एक बात नोटिस कर रहे होगे कि यार जो एमसीक्यू वाले क्वेश्चन है ना, ये थोड़ा सा इसको दिमाग लगाना पड़ता है, ठीक है। ये बात मैं क्यों बता रहा हूँ, ये बात बच्चे मैं इसलिए बता रहा हूँ क्योंकि होता क्या है कि एग्जाम में जब हमारे पास पहले पहले Question Paper आता है ना, हम सबसे पहले एमसीक्यू देखते हैं। देखो एमसीक्यू की एक खासियत होती है, अगर आपको आते हैं ना तो आपका कॉन्फिडेंस लेवल है ना आसमान छू जाएगा। बट अगर आपने पहला ही पेज खोला एमसीक्यू का और वो आपको नहीं आते होंगे ना, आपका दिल ऐसे टूट जाएगा कि यार क्या हो गया है मेरे साथ, मतलब मतलब पीछे के क्वेश्चन बेशक आपको आते हो, बट आपने क्योंकि एमसीक्यू देख लिए इसलिए आपको लग रहा है कि मेरे को कुछ नहीं आता। <coughs> तो मैं आपको बोलूँगा ये सब आप वैसे तो अपने तरीके से करना, बट मेरी एडवाइस ये रहेगी कि बच्चे एमसीक्यू से ट्राई मत करना। एमसीक्यू को पहले खोल के देखोगे ना तो ये थोड़ा दिक्कत बन जाएगा। पहले आप दो नंबर का क्वेश्चन स्टार्ट करो या तीन नंबर के क्वेश्चन से स्टार्ट करो, क्योंकि पाँच नंबर के क्वेश्चन में बच्चे ये बोलते हैं कि सर हमें थोड़ा सोचने के लिए टाइम चाहिए कि क्या लिखना होता है। तो हाँ ठीक है, कोई दिक्कत नहीं, पाँच नंबर का पहले क्वेश्चन मत करो, दो नंबर का तीन नंबर का कर लो, ठीक है। बट आप एमसीक्यू को आप चाहो तो इग्नोर करके बाद में कर सकते हो, क्योंकि बाद में क्या होता है दिमाग बिल्कुल, आप कभी नोटिस करना एग्जाम के स्टार्टिंग के पंद्रह बीस मिनट तक तो ऐसे लगता है कि पता नहीं क्या है, और उसके और लास्ट के आधे घंटे में जो मतलब इतना दिमाग आ जाता है, पता नहीं कहाँ कहाँ से कैसे कैसे हम लिखने लगते हैं, है ना। तो इसीलिए मैं आपको बोल रहा हूँ कि लास्ट में जो आपका दिमाग चलेगा ना, उसमें आप एमसीक्यू दो मिनट में निपटा दोगे सारे के सारे। इसलिए मैं बोल रहा हूँ कि एमसीक्यू को बाद में करो, वो ज़्यादा अच्छा है। बाकी अंतर्राष्ट्रीय एजेंसी जो मुक्त व्यापार वगैरह व्यापार वगैरह को देखती है, उसका नाम है विश्व व्यापार संगठन, जिसको हम कहते हैं डब्ल्यूटीओ। नेक्स्ट वाले क्वेश्चन पे आते हैं। नेक्स्ट वाला क्वेश्चन है हमारा कि एक पर्सन है रोहन, बारह परसेंट का मतलब एक तरह से ऐसे बता दूँ, एक बंदा है जिसका नाम है रोहन, उसने क्या करा, पाँच लाख का लोन लिया कार वगैरह खरीदने के लिए, घर वगैरह जो भी खरीदने के लिए, कार वगैरह खरीदने के लिए रोहन ने लोन लिया था बैंक से, और उसके लिए उसने घर के कागजात जो है वो गिरवी रखवाए थे। तो इस चीज़ को क्या कहते हैं, इसको कहते हैं जी, वैसे इसमें लिखा नहीं है, ये है इसका आंसर, इसको कहते हैं जी कोलेट्रल, ठीक है, कोलेट्रल, क्या मैं कहूँ गिरवी रखना, ठीक है। हिंदी में मैंने बताया था जब ये पार्ट पढ़ाया था ना मैंने आपको, तो हिंदी में मैंने बताया था कि इसको क्या कहते हैं। आप चाहो तो मैं आपको दिखा सकता हूँ अभी भी, ठीक है। हम एक काम करते हैं, नोट्स ओपन कर लेते हैं, टाइम वेस्ट थोड़ा सा होगा बट यार बच्चों का डाउट कंप्लीट करना इंपॉर्टेंट है, है ना। चलो, तो इसको हिंदी में क्या करिए, ये नोट्स मैंने वेबसाइट से खोल लिया, सब अपलोड है वेबसाइट पे, ठीक है, टेंशन नहीं लेनी आपको, टेंशन बिल्कुल नहीं लेनी आपको। कहाँ पर थे अपन, क्या कहते हैं उसको, आ जाते हैं।
हाँ उसे कहते हैं ऋणाधार। जो जब कोई चीज़ गिरवी रखवाई जाती है उसे कहते हैं ऋणाधार, ठीक है जी। तो ये कोलेटरल या ऋणाधार आएगा ये, ठीक है। तो इसकी जगह ऋणाधार लिखा होगा, मैंने बताया ना हिंदी थोड़ी सी अलग से लिखी हुई है इसमें। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्राथमिक द्वितीयक और तृतीयक क्या है? यह आर्थिक गतिविधि के प्रकृति के अनुसार हमने बांटा है प्राथमिक, द्वितीयक और तृतीयक को। संगठित और असंगठित हमारे क्षेत्र किसमें आते हैं? वो आते हैं आ, आ, किसके उत्पादन गतिविधि की प्रकृति के अनुसार। नहीं, उत्पादन नहीं है, ये गलत है। सामाजिक गतिविधि नहीं, रोजगार गतिविधि की प्रवृत्ति के अनुसार, ठीक है। रोजगार के अकॉर्डिंग होता है। अगर रोजगार जो हो परमानेंट हो तो उसको संगठित क्षेत्र कहेंगे और परमानेंट ना हो तो उसे असंगठित क्षेत्र कहेंगे, ठीक है। जैसे कि मान लो मैं डॉक्टर हूँ, लेट्स एज्यूम हूँ नहीं, बट अगर मैं गवर्नमेंट स्कूल गवर्नमेंट हॉस्पिटल में डॉक्टर हूँ तो मैं संगठित क्षेत्र में हूँ। एक भैया जो घर वगैरह बनाते हैं, है ना, मेहनत वगैरह करते हैं, वो क्या है, वो असंगठित क्षेत्र में आएंगे। फिर भी चेक कर लेते हैं, बट ठीक ही होगा, गलत क्यों ही होगा, ठीक है जी। रोजगार की प्रवृत्ति गतिविधि के अनुसार, ओके जी। चलो ये देखा का नेक्स्ट वाले पे आते हैं। नेक्स्ट वाला क्वेश्चन है हमारा कि इसमें से हमें विषम ढूंढना है, यानी इसमें से कौन सा सबसे अलग दिख रहा है। देखो यहाँ लिखा है टूरिस्ट, टूरिस्ट गाइड हो गया, नाई हो गया, दर्जी हो गया, कुम्हार हो गया, शिक्षक हो गया, डॉक्टर हो गया, पोस्टमैन, मोची वगैरह, सारे नाम लिखे हुए हैं। और आप ये देखो भारतीय रेलवे, ठीक है, जेट एयरवेज, दूरदर्शन, ये सारी की सारी मेट्रो, ये क्या है, ये तो कंपनी है, तो ये ये अलग है सबसे, यानी डी होगा इसका आंसर। ऊपर वाले क्वेश्चन पे आते हैं, इसमें बताना है कि जो लड़कियां हैं, कौन सी लड़कियां स्कूल, कितने परसेंट लड़कियां स्कूल नहीं जाती। तो इसमें लिख मादा यानी फीमेल होती है, मादा लिख दिया इसमें ट्रांसलेट करके, फीमेल है। तो 82% फीमेल जो है वो स्कूल जाती है, तो कितनी परसेंट बची जो स्कूल नहीं जाती, 18%, ये लिखा 18%, ठीक है। आते जी नेक्स्ट वाले क्वेश्चन पे, ये पूछा है कि बताना है कि स्कूल के मामले में प्राथमिक स्कूली शिक्षा के अकॉर्डिंग सबसे अच्छा जो डेटा है वो किसका दिख रहा है, हरियाणा का, केरल का, बिहार का। केरल का देखो एक नंबर है, तो इसका आंसर होगा जी डी, केरला। हरियाणा और केरला नहीं, हरियाणा देखो इकसठ पे है, ये 83 पे है, बहुत डिफरेंस है। जितना इन दोनों के बीच में डिफरेंस है ना हरियाणा और बिहार में, उतना ही हरियाणा और केरल में है, तो इसलिए केरल ही होगा इसका आंसर, हरियाणा नहीं होगा, ठीक है। <coughs> ओके, हमने श्रीलंका के अंदर देखा था किस धर्म का प्रसार हुआ था, हमारे बुद्धिस्ट धर्म का, ठीक है। अजर्शन और रीजन वाला क्वेश्चन जो अभिकथन और कारण वाला क्वेश्चन आता है, आई होप आपने करा हो। देखो अभिकथन और कारण को करने का एक सिंपल तरीका बताऊं आपको, अभिकथन पढ़ो और फिर लगा दो क्योंकि, और उसके बाद कारण पढ़ दो। अगर लाइन बन गई, सही लाइन बन गई तो इसका आंसर होगा ए, नहीं बनी बी। और अगर मान लो ऊपर की लाइन या नीचे की लाइन कोई गलत है तो फिर इंडिविजुअली चेक करना। ये मैंने असर्शन और रीज़न एमसीक्यू की वीडियो में बता रखे हैं। अब मैं यहाँ एक्सप्लेन करूँगा ना कि असर्शन और रीज़न कैसे सॉल्व करते हैं, आपको दिक्कत भी आएगी, टाइम भी लगेगा, तो इसलिए मैं आपको बोलूँगा किसी भी चैप्टर के एमसीक्यू उठा लेना, जो भी किसी भी, अगर ज़्यादा टाइम नहीं है आप कहोगे सिर्फ सर तीन मार्क्स और पाँच मार्क्स से मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन कर रहे हैं, तो चलो पहला ही चैप्टर जो है ना मैं हमारा यूरोप में राष्ट्रवाद, उसके मोस्ट इंपॉर्टेंट एमसीक्यू देख लेना, ठीक है। उसमें असर्शन और रीज़न मैंने बता रखे हैं, अभी कथन और वो बता रखे हैं। भारतीय जनता पार्टी जो है उसका है राष्ट्रीय जनतांत्रिक गठबंधन, यानी जिसको एनडीए बोलते हैं, नेशनल डेमोक्रेटिक अलायंस, ठीक है। कांग्रेस पार्टी का है संयुक्त प्रगतिशील गठबंधन, यानी यूनाइटेड प्रोग्रेसिव अलायंस। भारतीय कम्युनिस्ट पार्टी को एक वामपंथी मोर्चा, वाम वामपंथी लेफ्ट की सरकार बोला जाता है। और मीजो नेशनल फ्रंट एक क्षेत्रीय दल है, क्षेत्रीय मैंने बताया ना <laughs> ऐसे लिखा हुआ है, तो क्षेत्रीय दल है, यानी एक कुछ मीजो नेशनल नाम से पता चलता है मिजोरम में पाई जाती है, है ना, यानी मिजोरम में है ये पार्टी। नेक्स्ट है कि नारीवादी क्या होता है। नारीवादी बेसिकली कट्टरपंथी महिला आंदोलन है जो ये बोलती है कि व्यक्तिगत रूप से और पारिवारिक रूप से महिलाओं और मेल को, मेल और फीमेल को इक्वल राइट्स देना चाहिए, समानता देनी चाहिए, भेदभाव नहीं होना चाहिए, ठीक है जी। नेक्स्ट है कि इनमें से कौन सी चीज़ जो है वो केंद्र और राज्य सरकार दोनों किस ऐसे, ऐसे इनमें से ऐसा कौन सा टॉपिक है जिसपे केंद्र और राज्य दोनों ही कानून बना सकती है, वो है जी शिक्षा। शिक्षा पे केंद्र सरकार भी राज्य सरकार दोनों कानून बना सकती है। नेक्स्ट है कि जी बेल्जियम के अंदर, बेल्जियम के अकॉर्डिंग कौन सी लाइन गलत लिखी हुई है, गलत है ना, गलत पूछा हुआ है, तो आप देखो ये वाली लाइन गलत लिखी हुई है क्योंकि एक भाषा के अनुसार जो है एक ही भाषा के लोग जो है वो सामुदायिक सरकार को चुनेंगे, ऐसा नहीं है। फ्रांस, फ्रेंच जो है वो फ्रेंच लोगों के लिए फ्रेंच सामूहिकता सामुदायिक सरकार होगी, सामू सामुदायिक सरकार होगी। डच के लिए डच सामुदायिक सरकार, जर्मन के लिए जर्मन सामुदायिक सरकार, ठीक है। चलो इस पे आते हैं। हाँ अच्छा, वो जो मैंने बताया रिन्यूएबल रिसोर्स, इसको कहते हैं नवीकरणीय, याद आ गया मेरे को, नवीकरणीय कहते हैं। तो ये अनवीकरणीय लिखा है ना, अनवीकरणीय संसाधन क्या होते हैं? अनवीकरणीय संसाधन होते हैं अपने खनिज, अनवीकरणीय संसाधन होते हैं हमारे खनिज, ठीक है, जो बार बार जिनका यूज़ नहीं कर सकते, जिनका बार बार यूज़ कर सकते हैं, जैसे सोलर एनर्जी, वो होते हैं नवीन नवीन नवीकरणीय संसाधन। राष्ट्रीय संसाधन क्या है? सड़कें वगैरह हमारी राष्ट्रीय संसाधन है। अंतर्राष्ट्रीय संसाधन ओशन वगैरह हो गया, और जो बचा वो इसका, ठीक है जी। चलो नेक्स्ट आते हैं कि वनों के अकॉर्डिंग कौन सा सही नहीं है। ये इमरती लकड़ियाँ जो है उसके उत्पादन के लिए वन आरक्षित करे गए हैं, ऐसा नहीं है, ऐसा नहीं कि इमरती की लकड़ी के लिए ही वन को आरक्षित किया गया, ऐसा नहीं है। ये पढ़ के बताना है कि इनमें से ये चार पॉइंट जो है वो कौन सी फसल हो सकती है। इनको पढ़ के आपको क्या लग रहा है कि ये गेहूं की फसल है, मक्का, चावल, गन्ना, कौन सी फसल है? तो इसमें पहला ही पॉइंट लिखा हुआ है कि एक ऐसी, ये एक ऐसी फसल है जिसको भोजन और चारे दोनों के लिए यूज़ किया जाता है। तो इसका आंसर होगा मक्का। मक्का यानी भुट्टा, भुट्टा यानी छल्ली, पता नहीं आपके इलाके में क्या बोला जाता है इसको, भुट्टा, आप पता नहीं आपने देखा होगा ना मक्का। तो बेसिकली एक ऐसी चीज़ है जिसको खुद भी खाया जाता है, लोग खाते हैं और जानवरों को भी खिलाते हैं। ओके।
डेट के अकॉर्डिंग इसको बताना, ये आप मेरे को नीचे कमेंट बॉक्स में बताना कि इसका क्या आंसर होगा। पहला लिखा है फ्रांसीसी क्रांति, दूसरा लिखा है वो हमारा क्या नाम है अपना मार्टिन लूथर किंग, तीसरा के बाइबल मिनोकियो ने जो बाइबल के खिलाफ जो बात बोली थी, और जोहान गुटनबर्ग ने जिसने मशीन बनाई थी। मैं आपको बता देता हूँ, सबसे पहले 1448 में अब हमारे जो जोहान गुटनबर्ग थे उसने मशीन बनाई थी, है ना। उसके बाद क्या हुआ था, चलो ये आप मेरे को बताना, ठीक है। वैसे तो अब आंसर पता ही चल गया होगा कि अगर हमारा फोर्थ जो है वो सबसे पहले हुआ था तो इन दोनों में से एक होगा। अब आप मेरे को नीचे कमेंट बॉक्स से बताना क्या होगा। चलो जी नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। ऊपर ये पिक्चर है कि पिक्चर किसने बनाई थी? ये पिक्चर तो मैंने जब चैप्टर पढ़ाया था आपको तभी बता दिया था, ये रवि, राजा रवि वर्मा ने पिक्चर बनाई थी, ठीक है। पहले क्वेश्चन ओके, ये हमारे गंगाधर तिलक जो है ना, हमारे बाल गंगाधर तिलक जी, उन्होंने कौन सा न्यूज़पेपर छापा था? पंजाब केसरी या केसरी, ठीक है। ये वाला है कि अफ-, जो हमारा अफ्रीका और जो अंग्रेज है या ब्रिटिशर है वो इंडिया पे रूल क्यों कर गए, कैसे कर गए रूल? वो इंडिया पे रूल कर गए प्रौद्योगिकी की मदद से। कैसे समझाता हूँ। प्रौद्योगिकी की मदद से, टेक्नोलॉजी की मदद से शिप बनाई उन्होंने, शिप जो है वो इंडिया लेकर आए, ट्रेड करना शुरू किया, कब्जा करना शुरू किया। तो इसका आंसर होगा सी, ठीक है जी। बाकी ये दोनों की दोनों पीडीएफ जो है मैं टेलीग्राम चैनल पे दे दूंगा। टेलीग्राम पे पता होगा आपको हमारा एक चैनल है, आप टेलीग्राम पे जाके सीधा लिखोगे ना main point study, तो आप टेंथ के टेलीग्राम चैनल पे आ जाओगे, ठीक है। यहाँ पर कुछ बच्चे एडेड हैं, दिख रहा होगा आपको। और यहाँ पर वैसे मैंने बहुत सारे चैप्टर की पीडीएफ यहाँ पहले अपलोड कर रखी है, इस पे आओगे फाइल पे क्लिक करोगे तो सारी पीडीएफ आपको मिल जाएगी। बाकी मैं ये वाली भी अभी कर दूंगा, थोड़ी देर में अपलोड कर दूंगा, जैसी ये वीडियो अपलोड होगी वैसे ही आपके सामने पीडीएफ वगैरह आ जाएगी। इसी पे टेलीग्राम चैनल है। कुछ बच्चे बोलते हैं कि सर हमारे आ, आ, हम टेलीग्राम डाउनलोड नहीं कर सकते। क्यों नहीं कर सकते यार टेलीग्राम डाउनलोड? मैं बता दूं इससे बढ़िया ऐप कोई नहीं है। और मैं कोई ऐसा नहीं हूँ, मेरे को देखो इससे कुछ नहीं मिलता मेरे को, पहले ये बता दूँ। आप सोचोगे कि सर प्रमोट कर रहे हो टेलीग्राम, बच्चे मेरे को कोई प्रॉब्लम नहीं है। टेलीग्राम सबसे सेफ लगता है मेरे को, ठीक है। क्यों? क्योंकि इस पर आप सारी चीज़ें हाइड कर सकते हो। अगर आप फ़ोन नंबर हाइड करना चाहो तो कर सकते हो सारी चीज़ें। अब मैं ग्रुप बना दूँ व्हाट्सएप, पता चले आप एक दूसरे को मैसेज कर रहे हो, एक दूसरे को परेशान कर रहे हो। बहुत सा एक मैंने जब मैंने पहली बार जब चैनल बनाया था तो जो फर्स्ट जो अब बच्चे जो ट्वेल्थ में हैं उनके लिए मैंने बनाया था व्हाट्सएप ग्रुप, बट वो एक दूसरे को मैसेज कर रहे थे, बच्चे परेशान होते हैं, तो इसलिए मैंने वो डिलीट मार दिया। तो इसलिए टेलीग्राम बेस्ट है, आप देख सकते हो पुराने बच्चे आज भी इस पर एडेड है दस हज़ार, ठीक है। तो इसलिए आप टेलीग्राम चैनल करो, इससे एक दूसरे को परेशान नहीं करोगे आप, ठीक है। और यहाँ पर सारी यहाँ और व्हाट्सएप ग्रुप में क्या है, दो सौ पचास बच्चे ही ऐड हो सकते हैं, यहाँ पर अनगिनत हो सकते हैं, ये भी फ़ायदा है। पर्सनल मैसेज भी कर सकते हो, और मैसेज करने के लिए आपको मेरा नंबर जानने की भी ज़रूरत नहीं है। At the rate M P S Bharat लिखोगे ना, आप मेरे को मैसेज कर पाओगे, ठीक है। दिखाऊं क्या? आ, नहीं है, नहीं है, ठीक है, क्लियर हो गया ना। तो बेसिकली अब ये देखो, ये मैंने वीडियो वगैरह दे रखी है, यहाँ प्लेलिस्ट का लिंक मिलेगा, यहाँ सारे चैप्टर के एमसीक्यू हो गए, इंग्लिश में हिंदी में दोनों में, सारे चैप्टर के मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हो गए। नीचे की तरफ देखो मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन PYQs, और उसके बाद उसके नीचे की तरफ मैंने मैप्स भी डाल रखे हैं। चैप्टर का एक्सप्लेनेशन की वीडियो है और नीचे सबसे नीचे आपको मैप्स मिल जाएगा और पिक्चर बेस्ड क्वेश्चन भी मिल जाएंगे, सारे अपलोडेड है यार। तो चैनल को ज्वाइन कर लेना। और बाकी जैसे मैंने बताया कि हमारा main point study का, मेन पॉइंट टेक का, ठीक है, और हमारा ब्लॉगिंग चैनल और गेमिंग चैनल, आप चाहो तो ये दोनों को सब्सक्राइब कर सकते हो, अच्छा लगे तो। बाकी मेन पॉइंट टेक और इन सारे चैनल का लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, ठीक है। बाकी मिलते हैं जी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू सो मच। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम। Thanks for your support, bye bye.